Students, welcome to our online classes. Myself Shibhu Dikshit. Today I am going to teach you mathematics of standard 9 exercise 2.4. Okay, up to exercise 2.3 we have completed and now we have to solve exercise 2.4. So question number first. Determine which of the following polynomials has x plus 1 as a factor. It means आपको इतने सभी polynomials given है, हमें डिटरमाइन ये करना है कि किस किस का x plus one factor है। मैंने आपको पीछे की वीडियोस में बताया था कि फैक्टर होने के लिए कंडीशन ये है कि रिमाइंडर हमारा जीरो आना चाहिए। फैक्टर होने के लिए कंडीशन है, जैसे अगर मैं बोलता हूँ कि फोर का फैक्टर टू है तो जब हम इसको टू से डिवाइड करेंगे तो हमारा रिमाइंडर कितना आएगा, जीरो आएगा। तो कोई भी गिवन क्वेश्चन आपको किसी भी पॉलिनोमियल का फैक्टर तब होगा जब हम उसको डिवाइड करेंगे या सब्स्टिट्यूशन मेथड से सॉल्व करेंगे तो हमारा रिमाइंडर कितना आना चाहिए, जीरो आना चाहिए। तो देखिए मैंने आपको <clears throat> ऐसे क्वेश्चंस कराए हुए हैं। अब ये जितने भी हैं वन टू थ्री और फोर, इस फोर क्वेश्चन को आपको दोनों मेथड, फर्स्ट सब्स्टिट्यूशन मेथड और सेकंड डायरेक्ट डिवीजन मेथड, इन दोनों मेथड से सॉल्व करना है और आपको आंसर लाना है और पता करना है। अगर आपका रिमाइंडर जीरो आ गया तो यस या फैक्टर होगा, और अगर रिमाइंडर जीरो नहीं आया तो फैक्टर नहीं होगा। तो आपको सॉल्व करना है और जो डाउट होगा आप मुझे बोलोगे, मैं उस डाउट का एक डाउट क्लियरेंस क्लास करके आपको वीडियो दूंगा। बट I hope कि मैं आपको कॉन्सेप्ट दिया हूँ तो इन फोर क्वेश्चंस में एटलीस्ट डाउट नहीं होना चाहिए। I hope same, okay, that you have no doubt in all these four questions. Okay, जैसे एक बार देख लेते हैं, two have x plus one as a factor, सब यहाँ पे हमने बोला था कि जब सब्सटीट्यूट करेंगे तो x plus one is equal to zero, then x is equal to minus one. अब x की जगह पर माइनस वन हम इस इक्वेशन में पुट कर लेंगे, जैसे कि यहाँ पे पुट किया गया है, देखिए माइनस वन, और जब इसको सॉल्व किया गया तो आ गया है जीरो, it means यह फैक्टर है। अब सेम आप इसको डिवाइड भी करोगे, और डिवाइड कैसे करोगे मैं आपको सिखाया हूँ और ये आपसे होना भी चाहिए, I hope कि आप करोगे। ओके, क्वेश्चन नंबर टू में भी देखो x माइनस वन पुट करके यहाँ पे वन आया है, यानी यह फैक्टर नहीं है because remainder zero नहीं है। अब आप इसको डिवाइड करके भी शो करोगे, ठीक है। सिमिलरली थ्री और सिमिलरली क्वेश्चन नंबर फोर को भी आप करोगे। अगर रिमाइंडर जीरो आया तो आप बोलोगे यस this is factor, और अगर रिमाइंडर जीरो नहीं आया तो आप बोलोगे no this is not factor because because remainder is not zero. Okay, now question number two, use the factor theorem to determine whether g x is a factor of p x in each of the following cases. देखिए सेम क्वेश्चन है, <clears throat> इसी को बोलते हैं रिमाइंडर थ्योरम जो हम लोग सब्स्टिट्यूट कर रहे हैं। इस थ्योरम को मैं आपको प्रूफ कराऊंगा, मैं आपको प्रूफ कराने के लिए बोला था बट एक्चुअली कंडीशन नहीं बन पा रहा है वैसा, क्योंकि अभी मैं क्वेश्चन में उलझा हुआ हूँ आपके। जब आपके क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे तो मैं आपको इस थ्योरम को प्रूफ करा दूंगा, ठीक है, because जब आप पूरे क्वेश्चन सॉल्व कर लोगे तो ईजिली थ्योरम प्रूफ होगा। तो देखिए, use the factor theorem to determine whether g x is a factor of p x, यानी p x polynomial. It means देखिए ये पी एक्स आपका पॉलिनोमियल हो गया और ये जी एक्स आपको गिवन है, यानी इससे आपको इसमें डिवाइड करना है, और अगर रिमाइंडर जीरो आ गया तो आप बोलोगे यस this is polynomial, और अगर रिमाइंडर जीरो नहीं आया तो आप बोलो सॉरी तो आप बोलोगे no this is not factor, not polynomial, आप फैक्टर की बात करोगे, ठीक है।
जैसे कि फर्स्ट क्वेश्चन देखो आप, x प्लस वन दिया है तो हम सब्सटीट्यूशन मेथड में पहले क्या करेंगे, x plus one is equal to zero, then x is equal to zero minus one, that will be minus one. अब x की value, put the value of x that is minus one in given polynomial, in all these polynomials, and if result will be 0 then x plus 1 is factor, and if not then not factor. Sorry, in polynomial 2 we have to solve by this, and in polynomial 3 we have to solve by this, not only by x plus 1. Let us look here, x plus 1 that is x minus 1. अब हमने सब्स्टिट्यूट किया है, यहाँ पे जीरो आ गया, यानी यह फैक्टर है। अब सेम आप इसको डिवाइड भी करोगे और डिवाइड करके पता करोगे कि क्या रिमाइंडर जीरो आया या रिमाइंडर जीरो नहीं आया। तो क्वेश्चन नंबर वन और टू आपके लिए होमवर्क है, और मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ कि आपको इसको सब्स्टिट्यूशन मेथड और डायरेक्ट डिवीजन मेथड दोनों से बनाना है और दोनों से आपको रिजल्ट आना चाहिए। एंड I hope कि आपको इसमें डाउट नहीं होगा। फिर भी if you have any doubt then you can ask without hesitation. Okay, now question number three, find the value of k if x minus one is a factor of p x. P x means जो गिवन पॉलिनोमियल है आपको, in each of the following cases. अब देखिए इस क्वेश्चन में बोल क्या रहा है आपको, ये मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। <clears throat> क्वेश्चन दिया है find the value of x k, sorry find the value of k if x minus one is factor, यानी जो एक्स माइनस वन है ये फैक्टर है। क्वेश्चन में बता दिया कि फैक्टर है, यानी जब हम एक्स माइनस वन से इन पॉलिनोमियल्स को डिवाइड करेंगे तो हमारा रिमाइंडर जीरो आएगा। ओके, तो ऐसे क्वेश्चंस में आपको डिवाइड करने की नीड नहीं है। जब भी आपको दे कि find the value of k, find the value of x या कुछ भी, if it is the factor of given polynomial, तो आप इनको सिर्फ और सिर्फ सब्स्टिट्यूशन मेथड से ही सॉल्व करोगे, ठीक है। सिर्फ और सिर्फ सब्स्टिट्यूट करोगे और वहां से के की वैल्यू फाइंड आउट कर लोगे। देखो कैसे, तो यहाँ पे एक्स माइनस वन को ये दिया है कि अब जीरो है, आ, मतलब फैक्टर है, यानी कि जब हम करेंगे यहाँ पे x minus one is equal to zero, then x is equal to one, x is equal to one, it means put the value of x in equation first या जो भी है in in polynomial p x. तो जब हम यहाँ पे देखिए वन को पुट करेंगे तो वन का स्क्वायर, यानी कि देखिए एक्स एक्स स्क्वायर, देखिए कैसे बनाएंगे, x x square plus x plus k is equal to zero कर देंगे यहाँ पे, ठीक है, because ये फैक्टर है तो रिमाइंडर जीरो आएगा, तो इसलिए हम direct is equal to zero कर देंगे। और हमने एक्स कितना लाया यहाँ से, एक्स वन आया हमारा, तो ये वन का square plus one plus k is equal to zero, then one का square one plus one plus k is equal to zero, it means ये हो गया one one two plus k is equal to zero, then k is equal to zero minus two, that will be minus two, यानी के की वैल्यू क्या आ जाएगा हमारा माइनस टू। देखिए सिमिलरली क्वेश्चन नंबर टू और क्वेश्चन नंबर थ्री में भी आपको ऐसे ही करना है और क्वेश्चन नंबर फोर में भी यही करना है। अब देखिए आपको रूट देख करके घबराना नहीं है, आपने लोअर क्लासेस में रूट के बहुत से भी क्वेश्चन सॉल्व किए होंगे, तो इसलिए मैं आपको ये बताऊंगा नहीं, ये आपको खुद से करना है। जैसे मैं बोला सीधे आप जो पॉलिनोमियल गिवन है उसको जीरो से इक्वेट कर लो और एक्स के वैल्यू वन रख करके इक्वेट करो, आपके के की वैल्यू फाइंड आउट हो जाएगा। और अगर डाउट है तो आप पूछोगे। ओके, Now question number four, ये मैं आपको सिखाऊंगा। इसमें क्वेश्चन नंबर फोर और फाइव, ये दो क्वेश्चन ऐसे हैं जिसका मैं एक एक क्वेश्चन आपको बताऊंगा। इन दोनों को ध्यान से देखिए। अभी मैं फोर के सभी क्वेश्चंस को बता रहा हूँ और नेक्स्ट वीडियो में क्वेश्चन नंबर फाइव सॉल्व होगा। गिवन है फैक्टराइज, यानी इन सभी क्वेश्चंस का जो भी दिए हैं आपको फैक्टर फाइंड आउट करना है। अब देखिए फैक्टर फाइंड आउट करने के लिए मैं एक आपको सिंपल सा तरीका बताता हूँ। पहले मैं एक क्वेश्चन को लिखता हूँ और समझाता हूँ, इसको आप ध्यान से समझिएगा, फिर सॉल्व कीजिएगा। Twelve x x square minus seven x plus one, it means twelve x x square minus seven x plus one, ये आपका क्वेश्चन है, ठीक है, कि twelve x x square minus seven x plus one, मैं एक बार देख लूँ, twelve x x square minus seven x plus one यही है, okay. It means twelve x x square minus seven x plus one, ये आपका क्वेश्चन हो गया। इसको आपको फैक्टर निकालना है। तो देखिए फैक्टर निकालने के मैं दो मेथड बताऊंगा, इन दोनों मेथड को आप केयरफुली एब्जॉर्ब करोगे। देखिए कैसे, फर्स्ट मेथड की बात करते हैं। एक्स एक्स स्क्वायर के कोएफिशिएंट को हम ए बोलते हैं, ए पहले आपको याद करना है, ठीक है। एक्स एक्स स्क्वायर के कोएफिशिएंट को हम क्या बोलते हैं, ए। एक्स का कोएफिशिएंट को बी बोलते हैं और जो कांस्टेंट टर्म है उसको सी बोलते हैं। और कोएफिशिएंट क्या है, मैं आपको पहले भी बताया हूँ, the constant term which comes before any variable is called coefficient of that variable. जैसे यहाँ पे एक्स एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट क्या है, ट्वेल्व है। एक्स का कोएफिशिएंट क्या है, माइनस सेवन है, सिंबल नहीं छोड़ना आपको। और सी क्या है, वन है। It means आपकी ए की वैल्यू ट्वेल्व हो गया, बी की वैल्यू माइनस सेवन और सी का वैल्यू वन हो गया। तो इसको बोलते हैं हम कोएफिशिएंट। एक्स एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट को ए बोलेंगे। मैं फिर से बोल रहा हूँ कि the coefficient of x x square will be called a, the coefficient of x will be called b and c will be constant term, okay. तो आपको ए कर लेना है। अब उसके बाद हमारा सेकेंड टर्म क्या होता है उसको देखते हैं। आपको ए इंटू सी करना है। देखिए a into c, a into c यानी ए की वैल्यू कितना है, twelve x x square into one, c की वैल्यू वन है, तो ए इंटू सी जब हम करेंगे, ये आपको रफ में करना है सभी प्रोसेस, ठीक है। तो देखिए twelve x x square into one, that will be what, that will be twelve x x square, यानी ए इंटू सी आ गया आपका कितना, ट्वेल्व एक्स एक्स स्क्वायर, ओके। अब आपको करना ऐसे है, जो बी है, ओके, बी को आपको इस वे में ब्रेक करना है, बी को आपको ऐसे ब्रेक करना है। ये जो मैं आपको मेथड बता रहा हूँ फैक्टर निकालने को, इसको बोलते हैं स्प्लिटिंग द मिडिल टर्म। इसको हम क्या बोलते हैं, splitting the middle term, S P L I T I N G, splitting the middle term, because middle term को स्प्लिट करते हैं। तो इसको करते क्या है, देखिए हमारा बनाने का यही तरीका है कि हम ए इंटू सी कर लेंगे पहले रफ में। सारे प्रोसेस मैं जो समझा रहा हूँ आपके रफ है, अभी सॉल्यूशन नहीं है। पहले मैं आपको कॉन्सेप्ट दे रहा हूँ फिर सॉल्यूशन निकालूंगा, बहुत ईजी है। देखिए पहले कॉन्सेप्ट को, ए इंटू सी यानी कि twelve x square into one that will be twelve x square, ये आ गया ए इंटू सी। अब ए इंटू सी जितना आता है, अब बी को इस वे में तोड़ो, बी को ऐसे स्प्लिट करो कि वह सी के इक्वल आ जाए प्लस और माइनस करने पे। जैसे सेवन एक्स, इसको ध्यान से आप देखिएगा, सेवन एक्स, अगर हम इसको आपको ऐसे स्प्लिट करना है कि यह प्लस और माइनस करने पे सेवन आ जाए और मल्टीप्लाई करने पे ट्वेल्व आ जाए, तो अगर हम इसको ऐसे रख लेंगे, देखिएगा जरा ध्यान से, माइनस फोर एक्स समझिए और माइनस थ्री एक्स रख लेते हैं, तो माइनस फोर एक्स और माइनस थ्री एक्स को ऐड करेंगे तो माइनस सेवन एक्स हो जाएगा। हमें सिम्बॉल भी केयर करना है। माइनस फोर एक्स और माइनस थ्री एक्स को अगर हम ऐड करें तो माइनस सेवन एक्स हो गया, और इन दोनों को जब मल्टीप्लाई करेंगे तो फोर थ्री जा ट्वेल्व एक्स स्क्वायर पॉजिटिव का हो जाएगा। होगा या नहीं होगा? हो जाएगा। तो हमने ये पता कर लिया कि a into c twelve x square आ रहा है, और जब हम बी को सॉल्व करेंगे तो माइनस फोर एक्स और माइनस थ्री एक्स चाहिए। अब देखिए इसको बनाते कैसे हैं, एकदम ईजी वे में मैं आपको बता दे रहा हूँ। आप नॉर्मली क्वेश्चन को लिख लो, ये हो गया आपका twelve x square minus seven x plus one, आपने रफ में सब कर लिया है। अब क्या करोगे, आप लिखोगे ट्वेल्व एक्स स्क्वायर, अब जो आपने इसको स्प्लिट किया था minus four x minus three x, अच्छा इसमें minus three x minus four x भी आप लिख सकते हैं, इसमें कोई इशू नहीं है, ठीक है, पहले कोई भी लिखो, और प्लस वन, यानी हमने ए और सी को एग्जैक्ट लिख लिया और बीच वालों को स्प्लिट कर लिया, बीच वाले को हमने यहाँ पे क्या कर लिया, स्प्लिट कर लिया है। अब आप यहाँ पे दो दो टर्म बना लोगे, देखो एक टर्म ए हो गया और एक टर्म ए हो गया, ठीक है। फर्स्ट स्टेप हमने क्या किया कि ए इंटू सी किया, ए इंटू सी करने के बाद हमने बी को इस वे में स्प्लिट किया कि ए इंटू सी के बराबर हो गया और प्लस या माइनस करने पे बी के बराबर होना चाहिए, मतलब उसके फैक्टर हम ऐसे निकालेंगे कि प्लस और माइनस करके बी के इक्वल आ जाए। अब नेक्स्ट स्टेप हम क्या करेंगे, यहाँ पे ए को सी को एग्जैक्ट लिख लेंगे और बी का स्प्लिटिंग यहाँ पे लिख लेंगे। ये थ्री एक्स पहले भी हो सकता है, it does not a matter, okay, symbol care करते चलना है, ठीक है। अब नेक्स्ट स्टेप हम इस दो टर्म को एक टर्म मानेंगे और इस दो टर्म को एक टर्म मान लेंगे, ठीक है। अब इसमें कुछ कुछ कॉमन लेंगे, जैसे अगर हम यहाँ पे फोर एक्स को कॉमन ले लें, कॉमन आप देख के लोगे तो अंदर क्या बच जाएगा, देखिए थ्री एक्स बच जाएगा because four three जा ट्वेल्व एक्स स्क्वायर, और यहाँ बच जाएगा माइनस वन, क्या बच जाएगा, because four x into one four x हो गया। अब आप फिर यहाँ पे ब्रैकेट डाल करके जो इस ब्रैकेट में लिए हो वही आपको ले लेना है। थ्री एक्स माइनस वन लिए हो तो आपको थ्री एक्स माइनस वन ही ले लेना है इन दोनों के लिए। अब यहाँ पे आप क्या लोगे, अगर हम यहाँ पे माइनस वन कॉमन ले लेंगे तो देखिए अगर हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो minus one into three x that will be minus three x and minus one into minus one that will be plus one, दिख रहा है ना। तो हमने क्या किया, जब ये लिखने के बाद दो टर्म बनाया, दो का एक टर्म और दो का एक टर्म। अब ये टर्म बनाने में याद रखना है कि इन दोनों को हमेशा साथ में और इन दोनों को हमेशा साथ में, ऐसा नहीं कि इसको और इसको एक टर्म आप बना लो, ऐसे नहीं होगा, या फिर इसको इसको एक टर्म बना लो, ऐसे नहीं होगा। आपको इन दो को एक टर्म और लास्ट वाले को एक टर्म, और यहाँ पे आप कॉमन ले लो कुछ ऐसा, जैसे हम फोर एक्स कॉमन ले रहे हैं तो थ्री एक्स माइनस वन हो गया। अब जो यहाँ ब्रैकेट में आया वहीं यहाँ भी ब्रैकेट में आना चाहिए, तो पहले आप इसको लिख लो और आप देखो किससे मल्टीप्लाई करोगे, तो माइनस वन से कर रहे हैं हम, तो इतना निकल के आ गया। यानी हमारे पास रिजल्ट अब बन के क्या आया, अब इन दोनों को एक साथ लिख लो आप, एक रिजल्ट बन के आ गया फोर एक्स माइनस वन और एक रिजल्ट बन करके आ गया थ्री एक्स माइनस वन। देख लीजिए अब यहाँ से हमारा दो रिजल्ट बन के आ गया, फोर एक्स माइनस वन मतलब जो ब्रैकेट के बाहर थे उनको हमने एक साथ लिख लिया और जो ब्रैकेट के अंदर उसको हमने एक साथ लिख लिया, because three x minus one एक ही बार होगा, ठीक है। तो स्टेप क्या है, पहले हमने ए को लिखा, सी को लिखा, बी को स्प्लिट करके लिखा, फिर दो पक्ष बना लिया और फिर कॉमन ले लिया, और एक कॉमन सेम होना चाहिए ब्रैकेट में, ठीक है। और फिर बाहर वाले को हमने एक साथ किया और अंदर वाले को एक साथ किया, यानी फोर एक्स माइनस वन और थ्री एक्स माइनस वन आ गया। नेक्स्ट स्टेप होगा हमारा फोर एक्स माइनस वन और थ्री एक्स माइनस वन। अब इनको ऐसे बीच में हम कर देंगे और दोनों को जीरो से इक्वेट कर देंगे, आपको याद रखना है। एक्चुअली आपका आंसर आ गया, ठीक है, हमने फैक्टराइज कर दिया, आंसर हो गया, ठीक है। आपको इससे ज़्यादा करने की नीड नहीं, हमें जीरो निकालना सिखा रहा था बट उसकी नीड नहीं है आपको अभी, ठीक है। आपका आपने फैक्टराइज कर दिया, आपका आंसर हो गया, ठीक है। Four x minus one and three x minus one, आप देख लीजिए आपका आंसर भी होगा इसमें, सॉल्यूशन में मैं आपको दिखा दे रहा हूँ। यस देखिए फोर एक्स माइनस वन और थ्री एक्स माइनस वन, ये आपका आंसर भी हो गया, ठीक है, कि because हमें ओनली फैक्टराइज करना हो, फैक्टराइज ये हो गया, यही आपका आंसर भी हो गया। ओके, अब नेक्स्ट देखते हैं question number two, two x x square plus seven x plus three. Okay, two x x square plus seven x plus three, तो इसको स्टार्ट करते हैं, देखिए ध्यान से, two x x square plus seven x plus three, मैंने आपको बोला पहले करना है ए इंटू सी, तो ए इंटू सी करेंगे तो हमारा रिजल्ट आ जाएगा सिक्स एक्स एक्स स्क्वायर आ जाएगा, because three to जा सिक्स एक्स स्क्वायर। अब हमें सेवन एक्स को यानी middle splitting the middle term, इस सेवन एक्स को इस वे में स्प्लिट करना है कि हमारा सिक्स एक्स आ जाए मल्टीप्लाई करने पे, मल्टीप्लाई करने पे और ऐड या सब्ट्रैक्ट करने पे कितना आ जाए, सेवन एक्स आ जाए। तो आप इसको जरा कॉन्सेप्ट यूज़ करो कि कैसे करेंगे कि ये सब पॉसिबल होगा कि हमारा सेवन एक्स भी आ जाए और उनको जब हम सॉल्व करें तो हमारा सिक्स एक्स स्क्वायर भी आ जाए। तो देखिए कैसे करेंगे, हमें सिक्स एक्स एक्स स्क्वायर चाहिए और sorry one minute, yes six x x square, और हमें करना किसको है, सेवन एक्स को, तो और ये दोनों पॉजिटिव में ही आने चाहिए, ठीक है। तो अगर हम ऐसे करते हैं सेवन एक्स को स्प्लिट कर दें, देखिए ज़रा मल्टीप्लाई में सेवन चाहिए और सिक्स को, तो सिक्स को एक तो हम लिखेंगे टू इंटू थ्री, देखिए टू इंटू थ्री लिखेंगे, लेकिन टू इंटू थ्री आपका आएगा टू थ्री फाइव, हमारा सेवन तो आया नहीं, ठीक है, सेवन हमारा आ नहीं रहा है। तो इस वे में अब हम क्या करेंगे, अगर हम इसको सेवन सेवन यहाँ पे लिख लिए और वन कर देते हैं, देखिए तो सेवन और वन का अगर हम टर्म निकालेंगे तो ये सेवन आ जाएगा, तो सिक्स नहीं आ रहा है। एक मिनट क्वेश्चन में चेक कर लूँ जरा, वेट, हाँ two x x square plus six x plus three है आपको, ठीक है? ओके रुकिए, two x x square plus seven x plus three है, ठीक है? तो देखो इसको हम लिख सकते हैं ऐसे two x x square plus में, अब देखिए सेवन एक्स है तो इसको हम सिक्स एक्स प्लस एक्स लिख सकते हैं, प्लस थ्री हो कैसे, तो देखिए छोटा करते हैं इसको, two x x square plus seven x plus three, देख लो। अब हमें सिक्स चाहिए, मैंने आपको पहले भी बोला था कि कितना चाहिए, सिक्स एक्स एक्स स्क्वायर। तो अगर हम इसको सिक्स एक्स प्लस एक्स कर लेंगे, देखिए मिडिल टर्म को, तो सिक्स एक्स और वन एक्स कितना आ जाएगा हमारा, सेवन एक्स आ जाएगा ऐड करने पे। मैंने बोला था कि ऐड या सब्ट्रैक्ट करने पे उतना लाना है, ओके। और जब मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्स एक्स एक्स स्क्वायर भी आ गया, it means six x x square plus seven x plus three, इसको हम लिखेंगे क्या, ए को ऐसा ही लिखते हैं, आपको बताया हूँ। और बी के लिए हम क्या करेंगे, अब सिक्स एक्स प्लस एक्स कर लेंगे और फिर सी को ऐसा ही लिख देंगे, क्योंकि सिक्स और एक्स सेवन एक्स और six x x square A into C भी आ गया। सॉरी सिक्स एक्स यहाँ पे वन है शायद, I think one minute stay, because three होगा तो डाटा रॉन्ग हो जाएगा, मुझे क्वेश्चन देखने दीजिए आप। टू एक्स एक्स स्क्वायर है, sorry two x x square plus seven x plus three, two x x square plus seven x plus three. Screen पे जगह कम होने की वजह से बहुत प्रॉब्लम होती है। Now here two x x square plus six x plus six x plus x plus three, हम इसको लिख सकते हैं। तो देखिए टू एक्स एक्स स्क्वायर और सिक्स एक्स एक्स ऐड होगा तो सेवन एक्स और थ्री, और जब मल्टीप्लाई करेंगे इन दोनों को, तो अब आप ये बोलोगे सर बीच में प्लस का साइन मल्टीप्लाई कैसे हो गया, तो आपको एक्चुअल में मल्टीप्लाई नहीं करना है, सिर्फ आपको एज्यूम कर लेना है कि हाँ इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो ए इंटू सी आ जाएगा। ओके, अब स्टार्ट करते हैं। फिर आप कॉमन लेंगे, यहाँ भी आप पहले एक्स को लिख सकते हो और बाद में सिक्स एक्स को, एक कोई इशू नहीं है। यहाँ पे अगर हम टू एक्स को कॉमन ले लेंगे, देखिए ब्रैकेट में हमारा एक्स बच जाएगा और यहाँ पे क्या बच जाएगा टू थ्री जा थ्री सिक्स एक्स। तो अब ये जो है वहाँ हमको यही चाहिए, एक्स प्लस थ्री चाहिए, तो अब बच क्या जाएगा यहाँ पे वन कॉमन ले लेंगे, plus one, because plus one में एक्स मल्टीप्लाई होगा तो प्लस एक्स और थ्री से होगा तो ये, तो टू एक्स प्लस वन हो गया, एक बाहर वाले ब्रैकेट के और एक ब्रैकेट के अंदर वाले एक्स प्लस थ्री, तो आपका फैक्टराइजेशन हो गया, यानी कि टू एक्स प्लस वन और एक्स प्लस थ्री आ गया। आप देखिए टू एक्स प्लस वन और एक्स प्लस थ्री इसका आंसर दिया भी होगा, आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है six x x square plus five x minus six, तो इसको लिख लेते हैं six x x square plus five x minus six, लिखिए six x x square plus five x minus six, यही क्वेश्चन है, एक बार चेक कर लेते हैं क्वेश्चन को, हाँ यही क्वेश्चन है सिक्स एक्स एक्स स्क्वायर। तो अब हमें करना क्या है, ए इंटू सी, तो ए इंटू सी करेंगे तो सिक्स सिक्स दा थर्टी सिक्स एक्स एक्स स्क्वायर हो जाएगा। अब हमें क्या करना है कि थर्टी सिक्स एक्स स्क्वायर को इस वे में तोड़ना है कि हमारा बीच का टर्म आ जाए, मल्टीप्लाई या डिवाइड करने पर फाइव एक्स, सॉरी ऐड या सब्ट्रैक्ट करने पे फाइव एक्स आ जाए। तो देखिए इसको सिंपल मैं बता रहा हूँ आप क्या करना, थर्टी सिक्स को फैक्टर निकाल लो पहले आराम से, टू एटीन जा टू नाइन जा थ्री थ्री जा। आपको रफ में एक्चुअल यही करना है। अब इस पे आप अरेंज करोगे कि कैसे हम क्या करें कि ऐड या सब्ट्रैक्ट करने पे फाइव एक्स आ जाए। अच्छा ये क्वेश्चन देखिए, आप जितना प्रैक्टिस करोगे, मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, आप जितनी टाइम प्रैक्टिस करोगे तब जा करके आपका क्वेश्चन अच्छे से कंप्लीट होगा। ये आपके प्रैक्टिस के ऊपर डिपेंड करता है। मैंने तो आपको बोल दिया कि ए इंटू सी करना है और ए इंटू सी को इस वे में तोड़ना है, ए इंटू सी को इस वे में स्प्लिट करना है कि बी वाला टर्म हमारा प्लस या माइनस में आ जाए। तो देखिए मैंने इसको स्प्लिट कर लिया। अब कहीं ना कहीं देखिए थ्री थ्री जा नाइन और टू टू जा फोर, तो नाइन फोर जा थर्टी सिक्स भी हो जाएगा हमारा, और नाइन में से फोर जाएगा तो फाइव एक्स भी हो जाएगा। यानी इसको हम तोड़ेंगे कैसे, देखिए सिक्स एक्स एक्स स्क्वायर को पहले लिख लेंगे, वन मिनट में इसको रेज कर लूँ। देखिए ये हो जाएगा six x x square plus, अब चलिए फाइव एक्स की हम बात करते हैं, हमें ए इंटू सी माइनस में लाना है because six x x square into minus six minus thirty six x square चाहिए, तो हम इसको लिखेंगे minus nine x, actually plus nine x minus four x minus six. अब ये क्यों हुआ देखिए, समझ, समझा रहा हूँ आपको। नाइन एक्स में से फोर एक्स जाएगा तो आपका रिजल्ट क्या हो जाएगा, नाइन में से फोर जाएगा five x, result five x और प्लस का सिंबल बढ़ा तो प्लस हो गया, ठीक है। और जब इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो नाइन फोर जा thirty six x x square, जो कि निगेटिव में चाहिए because यहाँ पे एक निगेटिव भी सिंबल है, तो ये देखिए निगेटिव में आ जाएगा, ओके। तो इसीलिए हमने नाइन एक्स के सामने प्लस रखा। इसको हम इस वे में भी लिख सकते हैं six x x square minus four x plus nine x. एक कोई इशू नहीं है, मैं आपको बार बार रिपीट कर रहा हूँ, ठीक है। तो देखते हैं अब ये रियल में हो जाएगा आपका। अब यहाँ पर हम क्या कॉमन लें तो थ्री एक्स कॉमन ले लेते हैं, ठीक है। तो अंदर क्या बच जाएगा आपका थ्री टू जा two x x square six और ये बच जाएगा थ्री because three three जा नाइन एक्स। अब यहाँ भी हमको क्या चाहिए, टू एक्स प्लस थ्री चाहिए, तो क्या कॉमन लेंगे, माइनस टू कॉमन लेते हैं because minus two into two minus four x और ये माइनस सिक्स हो गया। अब ब्रैकेट के बाहर क्या है, थ्री एक्स माइनस टू एक ए टर्म हो गया और एक टू एक्स प्लस थ्री एक ए टर्म हो गया, दोनों हमारा आंसर सही है। यानी थ्री एक्स माइनस टू और टू एक्स प्लस थ्री दोनों सही है। देख लेते हैं, मतलब दो हो गए, देखिए थ्री एक्स माइनस टू और टू एक्स प्लस थ्री ये टर्म आ गया हमारा। अच्छा मैंने जो सेकेंड केस आपको बताया था, देखते हैं जरा, six x x square plus five x minus six को आपको मैं, मैंने बोला था कि इस वे में लिख सकते हैं, एक मिनट सॉरी वेट, या six x x square plus five x minus six, ठीक है। इसको मैंने बोला आप ऐसे भी लिख सकते हैं कि six x square minus four x plus nine x minus six, ये सही है। देखिए कैसे, अब यहाँ भी आप करोगे तो फोर में से नाइन जाएगा, फाइव प्लस में हो जाएगा और a minus thirty six x x square हो गया। अब यहाँ पे हम क्या कॉमन लेंगे, देखिए टू एक्स कॉमन ले लेंगे तो अंदर क्या बच जाएगा थ्री एक्स because और ये हो गया टू। तो यहाँ भी हमें अब क्या चाहिए ब्रैकेट में थ्री एक्स माइनस टू ही चाहिए, ए थ्री एक्स माइनस टू है, ओके। तो क्या कॉमन लेंगे, प्लस थ्री कॉमन लेंगे तो हमारा निकल के आ जाएगा। तो एक आ गया टू एक्स प्लस थ्री और एक थ्री एक्स माइनस टू, तो सेम टर्म आ गया टू एक्स प्लस थ्री और थ्री एक्स माइनस टू। तो आप कुछ बी वाले में कुछ भी पहले लिख लो, it does not a matter. अब क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं जरा, three x x square minus x minus four. देखिए three x x square minus x minus four, three x x square minus x minus four. अब करो a into c, then a into c will be minus twelve x square हो जाएगा आपका। यानी अब माइनस ट्वेल्व, यानी ट्वेल्व को आप ऐसे स्प्लिट कर लो कि एक एक साथ है, तो देखिए थ्री फोर द ट्वेल्व, यानी फोर इंटू थ्री करेंगे तो एक्चुअल में आ जाएगा, फोर इंटू थ्री करेंगे तो आ जाएगा। देखिए सॉरी क्वेश्चन क्या है, three x x square minus x minus four, three x x square minus x minus four, तो इसको हम लिख लेंगे थ्री एक्स एक्स स्क्वायर। अब इसको करना है तो देखिए minus four x plus three x करेंगे, क्यों? बिकॉज माइनस फोर एक्स में से प्लस थ्री एक्स आएगा तो माइनस एक्स आएगा। हमें बीच वाला सिम्बॉल तो हमेशा केयर करना, मैं आपको पहले भी बोला हूँ। तो जब इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे हम तो आ जाएगा माइनस एक्स, और ये माइनस फोर को ऐसे इसी को लिख देंगे, और जब मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस ट्वेल्व एक्स स्क्वायर। अब हम क्या कॉमन लें यहाँ पे, ये क्वेश्चन आ गया। तो देखिए अब हम कुछ भी कॉमन लेने के लिए यहाँ थ्री और फोर में बच नहीं रहा है, बिकॉज दोनों टर्म बांटते हैं हम, तो आराम से एक्स कॉमन ले लीजिए, अंदर क्या बच जाएगा three x minus four, because देख लीजिए three x square minus four x हो गया। अब यहाँ भी हमें थ्री एक्स माइनस फोर ही चाहिए, बिकॉज ब्रैकेट के अंदर सेम रखना है, तो यहाँ प्लस वन कॉमन ले लेंगे, बिकॉज प्लस वन लेंगे तो थ्री एक्स माइनस फोर हो गया, यानी एक हो गया हमारा एक्स प्लस वन ब्रैकेट के बाहर वाले और एक three x minus four bracket के अंदर वाले, यानी x plus one and three x minus four, ये आपका रिजल्ट हो गया, x plus one and three x minus four. ये आपका इसमें पीडीएफ नहीं आप बना लोगे, मैं जैसे बताया, ठीक है। तो इस वे में आप सभी क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हो। And I am again repeating, if you have any doubt you can ask me without hesitation, but please complete your homework at a given time, and I make your individual homework report, and daily I mention each and every point on that page. Okay, so be, be careful about your homework. Okay, thanks.